इक्कीसवीं सदी में वैश्विक राजनीति तेजी से बदलती जा रही है। अमेरिका, यूरोप समेत पश्चिमी दुनिया का प्रभाव गिरता जा रहा है। वहीं भारत, चीन सहित पूरे एशिया का प्रभाव बढ़ता जा रहा है। इन सभी बदलावों के केंद्र में अर्थव्यवस्था शामिल है। नमस्कार, मेरा नाम है मनीष भारती और आप देख रहे हैं Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम SCO की ओर सऊदी अरब का झुकाव और चीन से बढ़ती नज़दीकी पर चर्चा करेंगे। साथ ही हम देखेंगे कि इसका भारत पर क्या असर पड़ेगा, क्योंकि भारत भी SCO का एक सदस्य देश है। तो सबसे पहले जैसा कि आप टाइटल देख रहे हैं, सऊदी अरब SCO सदस्य बनने के लिए तैयार है। यह क्यों कहा जा रहा है, इस पर हम डिटेल से चर्चा करते हैं। लेकिन उससे पहले जैसा कि हम करते आए हैं कि इस टॉपिक से संबंधित एक प्रश्न देंगे और प्रश्न जो है प्रीलिम्स का होगा सबसे पहले। आज वैसे एक मेंस का प्रश्न भी है आपके लिए। तो सबसे पहले प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन चूंकि सर पे है, तो उसको देखते हुए प्रीलिम्स का जितना अधिक से अधिक हम लोग प्रैक्टिस कर लेंगे उतना हमारे लिए बढ़िया होगा। तो यह जो प्रश्न का प्रश्न है इसका जवाब इसी वीडियो में है, तो ध्यान से देखेंगे तो आपको जवाब मिल जाएगा। प्रश्न है, शंघाई सहयोग संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये यह एक अस्थायी अंतर सरकारी अंतरराष्ट्रीय संगठन है, यह इसका एक कीवर्ड हो गया। राष्ट्राध्यक्षों की परिषद शंघाई सहयोग संगठन में निर्णय लेने वाली सर्वोच्च संस्था है। कौन सी? तो राष्ट्राध्यक्षों की जो परिषद होती है वह, उसकी बात की जा रही है। और वर्ष 2001 में भारत इस संगठन का पूर्णकालीन सदस्य बना था। पूर्णकालीन सदस्य बनने की बात की जा रही है, ध्यान रखना है। और कौन सा कथन सत्य है, चार विकल्प दिए गए हैं, जो भी सही लगे आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आप यदि पूरे वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो आपको इस प्रश्न का जवाब मिल जाएगा। अब सीधा चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। देखिए, यह मुद्दा सुर्खी में क्यों आया, इसका कारण देखेंगे। ये जो आपको न्यूज़ कटिंग दिख रहा होगा अल जजीरा से है। तो इसमें है क्या, देखिए, Saudi partners with China led security bloc as ties grow, यानी कि चीन के द्वारा जो एक सिक्योरिटी ब्लॉक है उसके द्वारा जो प्रसारित किया जाने वाला जो SCO है उसमें सऊदी अब बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना चाह रहा है। देखिए, शंघाई सहयोग संगठन जो है उसका डायलॉग पार्टनर बनने का निर्णय किया है सऊदी अरबिया ने। तो Saudi Arabia takes step to join China led security bloc. यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो देखिए, अल जजीरा ने कहा है कि Saudi cabinet approves decision at a meeting chaired by King Salman in a move that could grant Riyadh dialogue dialogue partner की बात की जा रही है स्टेटस इन द ब्लॉक. यानी कि जो किंग सलमान की अध्यक्षता में जो कैबिनेट की मीटिंग हुई थी उसमें यह अप्रूव कर दिया गया कि सऊदी अरबिया शंघाई सहयोग संगठन का डायलॉग पार्टनर बनेगा। डायलॉग पार्टनर बनने का क्या महत्व होता है ये समझिए। डायलॉग पार्टनर बनने का अगर शंघाई सहयोग संगठन है तो कोई देश सबसे पहले उसमें अगर उसकी सदस्यता चाहता है तो कह सकते हैं कि उसका पहला काम है, यानी कि दरवाजे पे खड़ा होने का काम क्या होता है कि वह सबसे पहले उसका डायलॉग पार्टनर बन जाए, यानी कि पूर्ण सदस्यता लेने की पहली शर्त यह होती है। सऊदी अरब ने SCO में शामिल होने का ऐलान ऐसे समय में किया है जब चीनी राष्ट्रपति की मध्यस्थता में कुछ ही समय पूर्व सऊदी अरब और ईरान के मध्य एक समझौता हुआ है। आप जानते हैं कि सऊदी अरब और ईरान का जो संबंध रहा है वह बहुत अच्छा नहीं रहा है। कारण क्या है? देखिए, विश्व राजनीति जब आप पढ़िए तब आपको यह देखना होगा कि सभी का जुड़ाव जो है ना कहीं ना कहीं एक दूसरे से बनता हुआ नजर आता है। अब देखिए, सऊदी अरबिया का झुकाव जो रहा है हमेशा से वह अमेरिका की तरफ रहा है और ईरान की हमेशा से ही किससे दुश्मनी रही है? यूएसए से, अमेरिका से। तो यहाँ इसका संबंध इससे बेहतर रहा है और यहाँ इसका संबंध इससे यूएसए से खराब रहा है। इस वजह से इन दोनों देशों के बीच भी संबंध खराब रहा है। दूसरा एक कारण और भी रहा है, सऊदी अरब और ईरान दोनों ही तो मुस्लिम देश हैं, लेकिन यहाँ पर एक जगह जहाँ पर सुन्नी मुसलमान की प्रमुखता है, वहीं दूसरी जगह शिया मुसलमान की प्रमुखता है। तो इसके वजह से ही दोनों देशों में टकराहट देखने को मिलती रही है। यानी कि देखिए, राजनीतिक कारण तो है ही, आर्थिक कारण भी है और सामाजिक सांस्कृतिक कारण भी है। तो इस तरह से आपको इस पॉइंट को, जब भी आप किसी पॉइंट को पढ़ें तो इस तरह से उसको पूरे होलिस्टिक अप्रोच में उसको तैयार करें। वहीं अमेरिका ने कुछ समय पूर्व सऊदी अरब की जो नई नीति बनी है उसको अपने देश को आगे बढ़ाने के लिए नेशन फर्स्ट, देखिए क्या हो गया है कि 21वीं सदी में सभी देश कहीं ना कहीं नेशन फर्स्ट की बात करने लगे हैं। फिर से पूरी दुनिया यह चाहने लगी है कि मेरा देश अव्वल हो, और इसके लिए कई बार वो क्या हो रहा है कि वह पुरानी परंपरा टूट रही है जो गुटबंदी की परंपरा हुआ करते थे। तो जैसे सऊदी अरबिया, ऐसा देखा गया है कि अमेरिका से बाहर नहीं जा पाती थी, ठीक है, लेकिन अब इस तरह की बातें नहीं रही है। वैश्विक स्थिति जो है राजनीति की वह लगातार तेजी से बदलती जा रही है, ठीक है। तो इसके वजह से अमेरिका ने इस पे चिंता भी जताई है कि भाई आप हमारे पक्ष में थे तो हमारे पक्ष में रहिए। दरअसल अमेरिका का यहाँ जो सबसे बड़ा अमेरिका को चिंता है वह यह है कि मेरा एक और पार्टनर सऊदी अरबिया चीन के पाले में ना चल जाए, क्योंकि यहाँ पर अब अमेरिका रसिया का जो रहा है कोल्ड वार के समय से ही वो संबंध, जो खटास वाला संबंध है वह अब कहीं चाइना के साथ ज़्यादा बढ़ गया है, ठीक है। तो इसको लेकर के अमेरिका चिंता जता चुका है। और यह निर्णय जो है सऊदी अरबिया तेल कंपनी वहां की है अरामको द्वारा चीन में निवेश बढ़ाने की घोषणा के बाद किया गया है। यानी कि यह कंपनी जो है चीन में निवेश बढ़ाएगी, इसकी बात की गई है, जिसमें पूर्वोत्तर चीन में एक निजी स्वामित्व वाले पेट्रोकेमिकल समूह में हिस्सेदारी हासिल करना शामिल है। यहाँ देखिए रियाद और बीजिंग, यहाँ पर इस बात को समझ लीजिए, ये दोनों ही देशों के कैपिटल का नाम दिया गया है। यानी कि विश्व राजनीति में कई बार जो होता है देशों के राजधानी के नाम से दोनों ही देशों को बताया जाता है। जैसे कि मान लीजिए ऐसा आप कह सकते हैं कि नई दिल्ली ने यह फैसला लिया, तो नई दिल्ली ने यह फैसला लिया, इसका मतलब है भारत ने यह फैसला लिया, ठीक है। तो आप जब भी इंटरनेशनल रिलेशन को पढ़ें आर्टिकल में, न्यूज़पेपर में, तो इस तरह से समझने की उसको कोशिश करें। तो रियाद और बीजिंग के बीच बढ़ते संबंधों ने वाशिंगटन में चिंता पैदा कर दी है। देखिए तीनों टर्म आया, रियाद सऊदी अरबिया की राजधानी है, बीजिंग चीन की राजधानी है और वाशिंगटन डीसी कहाँ की राजधानी है, यूएसए की। तो किसी भी देश का नाम नहीं, उसकी राजधानी का नाम लिया गया है और फिर बातों को रख दिया गया है। चिंता पैदा कर दी है जो चीनी प्रभाव को अमेरिकी हितों के लिए खतरे के रूप में देखती है, जिसकी चर्चा हमने किया भी है। अब यह तो खबर हो गया और हमने देख लिया कि यहाँ पर अमेरिका का क्या कंसर्न है, सऊदी अरबिया क्या चाह रही है, सऊदी अरबिया ऐसा क्यों चाह रही है, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हम देखते हैं कि शंघाई सहयोग संगठन SCO होता क्या है, इसका क्या स्ट्रक्चर है। क्योंकि देखिए जब भी इस तरह का मुद्दा आएगा तो यूपीएससी आपसे यह नहीं पूछने वाली है कि कौन सी देश जो है शंघाई सहयोग संगठन में जाने की डायलॉग पार्टनर बनने की बात की जा रही है, क्योंकि ये चीज़ तो यूपीएससी स्टेटमेंट में डाल देगी, क्वेश्चन में डालेगी, ठीक है। यहाँ पर अगर यूपीएससी प्रश्न पूछेगी तो SCO से प्रश्न पूछने की संभावना उसकी बढ़ जाती है, तो इसे हम देख लेते हैं। सबसे पहले समझ लीजिए आप कि यह जो है एक अस्थायी तौर पर अंतर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। किस तरह की संगठन है? इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है और अंतर सरकारी अस्थायी रूप से है ये। और इसकी स्थापना जो है जून 2001 में शंघाई, यानी कि शंघाई चीन का एक शहर है, वहां पर किया गया था। उसके बाद SCO के सदस्य के रूप में देखिए, जब शुरुआत इसका किया गया था तो इसे शंघाई फाइव के नाम से जाना जाता था, क्योंकि यहाँ पर पांच देश शामिल थे इसमें, इसीलिए शंघाई फाइव, ठीक है। उसमें कौन था? तो एक चीन था, रूस, किर्गिस्तान, कजाखस्तान और ताजिकिस्तान, ठीक है, ये पांच देश इसमें थे। लेकिन समय के साथ इसमें जो अन्य देश शामिल होते गए संगठन में, जैसे कि वर्ष 2001 में उज्बेकिस्तान के शामिल होने के बाद शंघाई पांच का नाम बदल करके इसे शंघाई सहयोग संगठन कर दिया गया था और तब से यही नाम चल रहा है। इसके अलावा क्या हुआ तो 2001 में छह कंट्री इसमें हो गया। उसके बाद बहुत लंबे समय तक कोई और देश इसमें शामिल नहीं हुआ। फिर 2017 में यदि आपको याद रहे तो 2017 में भारत और पाकिस्तान दोनों को इस संगठन का सदस्य बनाया गया था, ठीक है।
फिर 2021 में ईरान को पूर्ण सदस्य के रूप में शामिल कर लिया गया था। तो अब देखेंगे पहले पांच था, एक उज्बेकिस्तान छह आया, सात और आठ। तो अब अगर आप देखेंगे तो पूर्णकालीन सदस्य की बात करेंगे तो आठ पूर्णकालीन सदस्य हैं एस SCO के। और वर्तमान में पर्यवेक्षक देशों में एक मिस्र है, दूसरा कतर है, इसको ध्यान रखना है। और अभी डायलॉग पार्टनर कौन बन गया है इसका? सऊदी अरबिया। तो इतनी बातों को आपको जो फैक्चुअल बातें हैं इसको आपको ध्यान में रख के चलना है। और इसकी अगर आधिकारिक भाषा की बात करें तो मंडारिन है। मंडारिन आधिकारिक भाषा कहाँ की है? ध्यान रखना है, यह China की आधिकारिक भाषा है, ठीक है। तो मंडारिन ही है। और रूसी भी, रूस कहाँ की, रूसी कहाँ की है? रशिया की। चलिए, इसका मुख्य लक्ष्य किस क्या है? किसका मुख्य लक्ष्य? SCO की बात कर रहे हैं, ठीक है। इसका मुख्य लक्ष्य वर्ष 2002 में सेंट पीटर्सबर्ग में इसके चार्टर तैयार किया गया था, उस चार्टर को फॉलो करने का है। अब उस चार्टर में क्या-क्या बातें की गई थी इसे समझ लेते हैं। सदस्य देशों के बीच परस्पर विश्वास और पड़ोस को मजबूत करता है, यानी कि कहा गया क्या, जो इस संगठन के जितने भी देश होंगे उनके बीच आपसी विश्वास बढ़े, एक दूसरे पर भरोसा बढ़े, अर्थव्यवस्था को लेकर के, तकनीक को लेकर के, और एक दूसरे के चीज़ों को वो साझा भी करे एक मंच पे, और अपने पड़ोसियों के हित का ध्यान रखे। कौन से? तो इसके जो सदस्य देश होंगे उसका। राजनीति, व्यापार, अर्थव्यवस्था, अनुसंधान और प्रौद्योगिकी और संस्कृति के साथ साथ शिक्षा, ऊर्जा, परिवहन, पर्यटन, पर्यावरण संरक्षण और अन्य क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाने की बात की गई है। देखिए, राजनीतिक रूप से बात की गई है ताकि इस क्षेत्र का जो है राजनीतिक रूप से स्थिरता आए। व्यापार और अर्थव्यवस्था बढ़ने से क्या होगा कि यहाँ पर इस क्षेत्र में समृद्धि आएगी, आर्थिक विकास होगा, आर्थिक समृद्धि आएगी। यहाँ अनुसंधान और प्रौद्योगिकी, क्योंकि दुनिया जो है अब साइंस एंड टेक का है, ठीक है, तो अनुसंधान की काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि अनुसंधान लगातार जो है पश्चिमी देशों में होता रहा है। तो यदि संगठन बना करके इस क्षेत्र के जो देश हैं वो आपस में मिलकर के रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे खर्च करते हैं, आर एन डी पे ज़्यादा जोर देते हैं, तो इसका लाभ जो है इस पूरे क्षेत्र को मिलेगा। और चूंकि संस्कृति यहाँ के कई देशों की साझी संस्कृति है, ठीक है, तो उसमें बहुत सारी समानताएं हैं, तो उसका आदान प्रदान करना चाहिए। ये जो संस्कृति जैसे चीज़ें होती है ना, ये सॉफ्ट पावर होता है। तो जब आप आईआर पढ़ेंगे तो ऐसे टर्म का जरूर ध्यान रखें, ठीक है। अगर आप आंसर राइटिंग करेंगे और सॉफ्ट पावर जैसे शब्दों का इस्तेमाल करेंगे तो आपका आंसर राइटिंग जो है काफ़ी बेहतर माना जाएगा। शिक्षा भी और ऊर्जा, ऊर्जा का मैं वैसे भी लगातार आपको बताता रहा हूं कि जहां भी ऊर्जा का टॉपिक मिले आपको, आप निश्चित रूप से उसे तैयार कर लिया कीजिए, क्योंकि बहुत ज़रूरी आज के समय में हो, हो गया है। परिवहन, यहाँ पर चूंकि ये जितने भी देश हैं, यहाँ पर चीन हो चाहे वो रसिया हो, भारत हो, पाकिस्तान हो, ये सभी जो है एक दूसरे से एक ही क्षेत्र में जुड़े हुए हैं। तो परिवहन को अगर बढ़ाया जाएगा तो यहाँ पर पर्यटन बढ़ जाएगा और यहाँ पर फिर क्या होगा, व्यापार में सुगमता हो जाएगी। पर्यावरण संरक्षण की बात की गई है, चूंकि आप जानते हैं कि ग्रीन हाउस गैसेज जो कितना बढ़ रहा है, इसके वजह से क्लाइमेट चेंज हो रहा है, तो विषम परिस्थिति हो गया है। अब विषम परिस्थिति से निपटने के लिए चूंकि समस्या जो है ये साझी है, इसीलिए इसका समाधान भी साझा ही हो सकता है। इसीलिए संगठन को आगे आकर के काम करना पड़ेगा और एक साथ मिलकर के काम करेंगे तभी प्रभावी समाधान हो सकता है। इन सब चीजों के करने से क्या होगा कि इस पूरे क्षेत्र में शांति होगी, सुरक्षा और स्थिरता। स्थिरता कैसी? तो राजनीतिक स्थिरता की बात की जाएगी यहाँ पर, यहाँ पर राजनीतिक स्थिरता भी होगी और आर्थिक स्थिरता की भी बात की जाएगी। ठीक है, बनाए रखने और सुनिश्चित करने के लिए इन सबों को संयुक्त प्रयास करना होगा, क्योंकि जहां भी जिस क्षेत्र का भी अगर समस्या संयुक्त है तो समाधान भी संयुक्त ही होगा, तभी उसका समाधान निकल पाएगा। लोकतांत्रिक, निष्पक्ष और तर्कसंगत नई अंतर्राष्ट्रीय राजनीति और आर्थिक व्यवस्था की स्थापना की दिशा में आगे बढ़ने का एक लक्ष्य रखा गया है। चलिए इसके संरचना की बात कर लेते हैं। किसके संरचना की बात कर लेते हैं? SCO. इसे कभी नहीं भूलना है, इसलिए मैं बार-बार आपको ध्यान दिलाते जा रहा हूं। इसके दो अस्थायी निकाय होते हैं। SCO सचिवालय कहाँ इसका पड़ता है? बीजिंग में। ध्यान रखना है, शंघाई सहयोग संगठन नाम है, ठीक है, लेकिन कभी भी गलती से कंफ्यूज नहीं होना है कि इसका सचिवालय जो है वह शंघाई में पड़ता है। यूपीएससी ऐसा पूछ सकती है, लेकिन आपको ध्यान देना है कि यह चीन की राजधानी बीजिंग में इसका सचिवालय है। ताशकंद में क्षेत्रीय आतंकवाद रोधी संरचना की कार्यकारी समिति है। चूंकि यह जो पूरा क्षेत्र है, चाहे देखिए भारत हो, पाकिस्तान हो, या पूरा क्षेत्र जो इस दौरान पड़ता है, यहाँ पर आतंकवादी गतिविधियां काफी देखी जा रही है। ठीक है, इस वजह से यहाँ पर ताशकंद में क्षेत्रीय आतंकवादी रोधी संरचना का भी निर्माण किया गया है। राष्ट्राध्यक्षों की परिषद शंघाई सहयोग संगठन में निर्णय लेने वाली सर्वोच्च संस्था है, यानी कि किसी भी राष्ट्र के प्रमुख जो होंगे और उनका जो एक परिषद होगा वह इस संगठन में निर्णय लेने वाली सर्वोच्च संस्था होगी। सरकार के प्रमुखों की परिषद संगठन में दूसरी सबसे बड़ी परिषद है जो वार्षिक शिखर सम्मेलन का आयोजन करती है तथा संगठन के बजट को मंजूरी प्रदान करने का काम करती है। चूंकि कोई भी काम होगा, यहाँ पर विकास का काम किया जाएगा या यहाँ का जो लक्ष्य रखा गया है SCO के, उस लक्ष्य की पूर्ति करने के लिए फंड की जरूरत होगी, तो सभी मिलकर के अपने हिस्से की फंड तय करते हैं। विदेश मंत्रियों की परिषद, देखिए प्रत्येक लेयर पे काम किया जा रहा है, राष्ट्राध्यक्ष मिल रहे हैं, उसके बाद विदेश मंत्री मिल रहे हैं, इनकी नियमित बैठकें हुआ करती है जो वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियां क्या है, वैश्विक राजनीति किस हिसाब से बदल रही है, किस हिसाब से शंघाई संगठन को आगे बेहतर क्षेत्रीय शांति के लिए काम करना चाहिए, इसके लिए विदेश मंत्रियों की बैठक हुआ करती है। सचिवालय संगठन का प्राथमिक कार्यकारी निकाय है। यह संगठनात्मक निर्णयों और दस्तावेजों को लागू करता है तथा दस्तावेज डिपॉजिटरी के रूप में भी कार्य करता है। कौन? सचिवालय संगठन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके बारे में कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य है उसे समझ लेते हैं। देखिए, इसकी अध्यक्षता कौन करता है, यह प्रश्न आपके दिमाग में आ रहा होगा इस संगठन का। तो SCO की जो अध्यक्षता है वह सदस्य देशों द्वारा है, रोटेशन के आधार पर किया जाता है कि एक बार कोई एक देश इसकी अध्यक्षता कर रहा है, जैसे कि मान लीजिए इस बार चीन ने किया, मान लेते हैं, फिर अगली बार भारत को दे दिया गया है इसकी, इसकी अध्यक्षता, फिर ईरान को दे दिया गया, रसिया को दे दिया गया, तो रोटेशन पे होता है और इसकी अवधि जो है एक एक वर्ष के लिए ही की जाती है। और अब यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, इससे इस संगठन का महत्व आप समझ पाएंगे। देखिए, दुनिया का लगभग जो है 42% पॉपुलेशन ये कवर करता है। अब जरा सोचिए कि लगभग, मैं कह सकता हूँ लगभग आधी आबादी जो है इन आठ देशों के अंतर्गत आ जाती है इस संगठन के अंतर्गत, और 22% जो है भूमि, 20% जीडीपी का जो है यह प्रतिनिधित्व करता है यह संगठन। तो अपने आप में काफी महत्वपूर्ण संगठन ये हो जाएगा। सऊदी अरब SCO में क्यों शामिल होना चाहता है, जिस प्रश्न को हम पहले बात किए थे कि हम इस पर चर्चा करेंगे, अब हम वहां पहुंच गए हैं कि सऊदी अरबिया ने एक तरह से पैटर्न तोड़ते हुए, कहाँ वो पश्चिमी देशों के पाले में हुआ करता था, यूएसए के साथ कदम ताल किया करता था, लेकिन वहां से निकल करके अब वो एक तरह से चीन और भारत, रसिया जैसे जो संगठन, जो देश जो है जिस संगठन में है उसका हिस्सा बनने के लिए आ गया है, उसका डायलॉग पार्टनर बनना चाह रहा है। तो ऐसा क्यों है, क्यों इस बात पर सऊदी अरबिया जोर दे रहा है, इसको समझिए। देखिए, जो भी इसके सदस्य देश हैं, जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि यदि आप इस पॉइंट को बहुत ध्यान से देखें तो आप समझ पाएंगे कि सऊदी अरबिया क्यों यहाँ पहुंचना चाह रहा है। क्योंकि लगभग आधी आबादी यहाँ कवर हो रही है, 22% भूमि इस क्षेत्र में आता है और 20% जो पूरे विश्व का जीडीपी है उसका यही संगठन प्रतिनिधित्व कर रही है। तो सऊदी अरब को लगा कि भाई एक समय तो आएगा हमारे यहाँ कि जो हमारे पास प्राकृतिक संसाधन मौजूद है, ये तेल का खजाना वगैरह, ये सब खत्म हो जाएगा, फिर मैं क्या करूंगा, खजूर खा खा करके आप कितने दिन जिंदा रहेंगे, ठीक है। तो इसके लिए आपको व्यापार बढ़ाना होगा, पर्यटन पर जोर देना पड़ेगा। तो फिर ऐसे संगठन की तरफ देखिए जहां से आपको कुछ वांछित लाभ मिल सके, क्योंकि अगर आप पश्चिम की तरफ देखेंगे, यूएसए की तरफ देखेंगे, यूरोप की तरफ देखेंगे, तो इतिहास यही कहता है कि यूएसए और यूरोप ने कभी जो पूर्वी दुनिया है इसका भला नहीं चाहा है। तो इस दौरान जो है Saudi Arabia out of the box जाके सोच रही है और SCO के तरफ वो आकर्षित हुई है। तो देखिए, इन देशों के साथ व्यापार और आर्थिक सहयोग में वृद्धि, विशेष रूप से चीन और रूस के साथ वह चाह रही है कि उसका आर्थिक सहयोग बढ़े, व्यापार बढ़े। अब यहाँ ध्यान देना है आपको, चीन और रूस की बात की गई है और चीन और रूस इन दोनों का जो है दुश्मन है यूएसए।
ठीक है, इन दोनों का आप देखेंगे तो रसिया के साथ कोल्ड वार एक तो उस समय चल ही रहा था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, और लगभग अभी भी कह ही सकते हैं कि रसिया के साथ अभी देख रहे हैं यूक्रेन और रसिया का किस तरह से युद्ध चल रहा है और उसमें यूएसए किस तरह से इन्वॉल्व है, और चीन के साथ उसका ट्रेड वार चलता ही रहता है। ठीक है, तो इसीलिए आप देखेंगे तो इन दोनों ही देशों के साथ यूएसए का संबंध बहुत अच्छा नहीं है और सऊदी अरबिया का संबंध यूएसए के साथ अच्छा है। बावजूद इसके साथ सऊदी अरबिया चाह रही है कि आर्थिक सहयोग बढ़ाए और व्यापार बढ़ाए। यही अपने आप में सबूत देता है कि किस तरह से एशिया का महत्व बढ़ता जा रहा है वर्तमान वैश्विक राजनीति में। क्षेत्रीय सुरक्षा के मुद्दों और SCO के आप आतंकवाद विरोधी ढांचे तक पहुंच में एक मजबूत आवाज भी प्राप्त कर सकता है, क्योंकि आतंकवाद की जो समस्या है वह समस्या अब किसी एक देश की नहीं रह गई है। आतंकवाद एक वक्त था जब भारत वैश्विक मंच पे बोला करता था कि हमारे यहाँ आतंकवादी घटनाएं हो रही है और हमारे कुछ पड़ोसी देश हैं जो इसको बढ़ावा दे रहे हैं, तो पूरी दुनिया इसका मजाक उड़ाया करती थी। यूएनओ में भारत को कहा जाता था कि देखिए आप कह रहे हैं जो आपके यहाँ आतंकवाद है, दरअसल ये आपके आंतरिक सुरक्षा का मसला है, आपकी पुलिस व्यवस्था, आपकी मिलिट्री व्यवस्था कमजोर है, इसीलिए आप इस तरह की घटना घटनाओं का आप सामना कर रहे हैं। लेकिन जब 26/11 की घटना हुई उसके बाद यूएसए सहित पूरी दुनिया को आतंकवाद की परिभाषा तुरंत समझ में आ गई, भारत को समझाने की भी जरूरत नहीं पड़ा उसके बाद। ठीक है, उसके बाद पूरी दुनिया ने महसूस किया कि आतंकवाद अब एक वैश्विक समस्या है और इसका समाधान मिलकर के ही किया जा सकता है। तो सऊदी अरबिया जैसे देश भी अब इससे अछूते नहीं रह गए। तो यदि उसके विरुद्ध काम करना है तो उन देशों के साथ आना पड़ेगा जो इस पर पहले से ही काम कर रहे हैं। तो सऊदी अरबिया क्षेत्रीय सुरक्षा के लिए यहाँ पहुंच बनाना चाह रही है। इसके अतिरिक्त सऊदी अरब संगठन को मध्य पूर्व में अपने प्रभाव का विस्तार और वैश्विक मामलों में अपनी रणनीतिक वचन को बढ़ाने में मदद भी कर सकता है सऊदी अरबिया को, क्योंकि सऊदी अरब चाह रही है कि जो उसका जो गल्फ कंट्री में प्रभाव है वो बढ़े। पिछले कुछ दिनों में देखा जा रहा है कि गल्फ में उसका प्रभाव धीरे-धीरे गिरता जा रहा है, वहाँ में वहाँ की जो स्थिति बदलती जा रही है, राजनीतिक परिदृश्य बदलता जा रहा है, तो सऊदी अरबिया को अब बड़ी बेचैनी हो रही है। तो यदि अब आउट ऑफ द बॉक्स जाके वो काम नहीं करती है तो उसके प्रभाव में वृद्धि नहीं होगा, उसका जो वैश्विक घटनाओं में एक राजनीतिक महत्व है वह नहीं बढ़ पाएगा। तो इस सब चीज़ों के लिए सऊदी अरबिया लगातार चाह रही है कि मैं ये नहीं कि एक बंदिश में रहूं कि नहीं मैं फलाने कंट्री के पद चिन्ह पर चलूं, मैं अपना स्वतंत्र एक संप्रभुत्व राष्ट्र हूं तो अपनी स्वतंत्र नीति अपनाऊं। अब जरा देख लेते हैं भारत के लिए इसका क्या महत्व है। भारत के लिए दोनों ही दृष्टिकोण से SCO का भारत के लिए क्या महत्व महत्व है, दूसरा सऊदी अरबिया अब SCO में आया है तो उसका क्या प्रभाव भारत पे पड़ेगा, इसको भी समझ लेते हैं। देखिए SCO का मुख्य उद्देश्य जैसा कि है आतंकवाद, अलगाववाद और चरमपंथ के विरुद्ध सहयोगपूर्ण तरीके से काम करना है।
कहने की जरूरत नहीं है कि भारत आतंकवाद से कितना पीड़ित है, अलगाववाद कहने की जरूरत नहीं है। कश्मीर में लगातार आप भारत में देख रहे हैं अलगाववाद की स्थिति बनी हुई रहती है। नॉर्थ ईस्ट का आप जानते ही हैं, नागालैंड में अभी अभी तो खालिस्तान का मुद्दा आप देख ही रहे हैं, गर्मी है अमृतपाल सिंह का, तो अलगाववाद की स्थिति भारत देख ही रहा है। चरमपंथ भारत में लगातार देखा जाता रहा है। तो भारत इन सभी परिस्थितियों से जूझ रहा है, इसीलिए भारत के लिए ऐसे संगठन काफी महत्वपूर्ण हो जाएंगे। कैसे संगठन? SCO जैसे, जो भारत को इन सभी चीजों से लड़ने के लिए मदद दे या भारत को मध्य एशिया से जुड़ने के लिए एक मंच भी प्रदान करता है। यानी कि मध्य एशिया का जो क्षेत्र है, उज्बेकिस्तान है, तजाकिस्तान है, ताजिकिस्तान है, इन सब देशों से जुड़ने के लिए एक मंच प्रदान करता है, क्योंकि वहां पर गैस पाइपलाइन, आप जानते हैं तापी परियोजना के बारे में, अगर आप ना जानते हो तो तापी के बारे में पढ़ लें, ठीक है, कभी हम इस पे चर्चा करेंगे। तो एक गैस पाइपलाइन परियोजना है, तो यहाँ पर जो मध्य एशिया के देश हैं यह इस मामले में काफ़ी संसाधन निपुण है, तो भारत को इसका लाभ मिल सकता है। यह संगठन भारत को चीन और पाकिस्तान के साथ अपने संबंध सुधारने में भी मदद कर सकता है। चीन और पाकिस्तान भारत के लिए क्यों महत्वपूर्ण है, अगर आप इसे समझना चाहें तो आप ये देखिए, यहाँ पर अगर मान लीजिए ये जम्मू कश्मीर का हिस्सा है, अब इस तरफ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे China और इस तरफ आप देखेंगे तो पाकिस्तान है और यहाँ पे इंडिया है। अब ये दोनों हमारे पड़ोसी राष्ट्र हैं, ठीक है। तो आप जानते हैं कि कहा जाता है कि आप अपने दोस्त या दुश्मन बदल सकते हैं पर पड़ोसी नहीं बदल सकते, वो तो साथ ही रहेंगे। और दोनों पड़ोसी जो हमारे हैं वो बहुत शरीफ हैं नहीं, ठीक है। हम लोग इस चीज़ को जानते हैं, लगातार हम इस चीज़ को झेल रहे हैं। तीन चार युद्ध तो हम इनके साथ कर चुके हैं, एक इनके साथ कर रहे हैं और प्रॉक्सी वार तो ये लगातार करते ही रहते हैं। तो जरूरी हो गया है कि यह जो दक्षिण एशिया का क्षेत्र है यहाँ शांति व्यवस्था बनी रही, और शांति व्यवस्था यहाँ बनाने की जिम्मेदारी भारत की भी पड़ती है, क्योंकि भारत दक्षिण एशिया का एक बड़ा राष्ट्र है, ठीक है। इसलिए अपने छोटे-छोटे जो पड़ोसी राष्ट्र हैं उसके साथ कैसे मैत्रीपूर्ण संबंध बना रहे, इसके लिए भारत को ही पहल करना पड़ेगा। तो भारत इसीलिए ऐसे संगठनों का उपयोग करना चाहती है, ऐसे मंचों का प्रयोग करे वो, और चीन और पाकिस्तान जैसे अपने पड़ोसी देशों के साथ संबंध मधुर करके आगे अपने वैश्विक स्तर पर अपनी स्थिति को और मजबूत करे। संगठन के सदस्य देशों में विश्व की लगभग आधी जनसंख्या के निवास करने के कारण भारत को पर्यटन के क्षेत्र में इसका लाभ मिलने की संभावना है। देखिए, एक तो यहाँ पर भारत की ही आबादी सबसे ज़्यादा है, जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि ये जो SCO है लगभग बयालीस प्रतिशत जनसंख्या कवर करती है, यानी कि लगभग आधी जनसंख्या पूरे दुनिया की तो इन्हीं देशों में है, और उसमें भी भारत भी है और चीन भी है, ठीक है। तो इन्हीं दोनों देशों को मिलाकर के जनसंख्या काफ़ी बढ़ जाएगा। और भारत जो है सांस्कृतिक रूप से बहुत धनी है, ठीक है। तो उस कंडीशन में क्या होगा, भारत में अभी पर्यटन के बढ़ने की अपार संभावनाएं हैं, तो इसका लाभ यहाँ पर मिल जाएगा। और पर्यटन जैसे चीज़ जो होता है वो सॉफ्ट पावर होता है, जैसा कि मैंने पहले भी बताया था। तो इसका लाभ भारत को मिलेगा, बाकी देशों के साथ संबंध मधुर हो सकता है। वर्तमान में भारत में आने वाले पर्यटकों का लगभग 6% भाग SCO देशों से ही आता है, जिससे भारत और बढ़ा सकता है। अब चलिए, यह तो पूरा टॉपिक हो गया जिस पर हमने चर्चा किया है। एक प्रश्न जो है इसी टॉपिक से संबंधित मेंस का है, ठीक है। बीच बीच में क्या है कि हमें मेंस के टॉपिक पर भी अभ्यास करते रहना चाहिए, नहीं तो क्या होगा कि हमारी आदत छूट जाएगी प्रीलिम्स पे ध्यान देते देते। तो SCO के लक्ष्यों, अब इसके कीवर्ड को मैं बता दूंगा और यह इतना बता दूंगा कि आप इसे फ्रेम कैसे करेंगे। तो SCO के लक्ष्यों और उद्देश्यों की आलोचनात्मक जांच करें, भारत के लिए इसका क्या महत्व है। तो आप इसे 150 शब्दों में लिख सकते हैं, कमेंट बॉक्स में डालिए। यहाँ पर देखिए क्या कहा गया है, इस संगठन SCO की बात की गई है, क्या क्या, तो लक्ष्य क्या है इसका, हमने पहले बात किया है लक्ष्य पे, और उद्देश्य क्या है इस पर आपको चर्चा करना है। चर्चा क्या करना है, देखिए आलोचनात्मक जांच करना है कि आलोचनात्मक कहने का मतलब हुआ पक्ष की भी बातें कीजिए आप, विपक्ष की भी बातें कीजिए, यानी कि अपने लक्ष्य और उद्देश्यों को पूर्ति करने में SCO संगठन कितना कामयाब रही है और कितनी संभावनाएं हैं, इस बात को लेकर के आपको व्याख्या करनी है। और भारत के लिए इसका क्या महत्व है इस पर तो अभी-अभी हमने चर्चा किया है। उसके अलावा तो यानी कि अगर आप मान लीजिए 150 है तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, 25 वर्ड जो है आप इसमें इंट्रो लिख लीजिए और नीचे से भी आप 25 वर्ड जो है आप कंक्लूजन के रख लीजिए, तो 50 हो गया। और 100 वर्ड जो है आपका वह मेन बॉडी, और 100 वर्ड में आपका दो पक्ष आता है, लक्ष्य और उद्देश्य और उसका आलोचनात्मक अध्ययन। तो दोनों के पक्ष में भी बातें कीजिए, यानी कि यहाँ पक्ष की बातें कीजिए और विपक्ष की बातें कीजिए। इस तरह से आंसर आपका फ्रेम हो जाएगा और कमेंट बॉक्स में आप आंसर लिखिए, ठीक है। लेकिन उससे पहले आपको हम फिर से वो प्रीलिम्स वाला प्रश्न पे ले चलते हैं, क्योंकि वो प्रश्न जो है हम ऑलरेडी डिस्कशन किए थे और उस पर फिर हम बात कर लेते हैं कि उसका आंसर क्या होगा, ठीक है। आप लोग उसका इंतजार कर रहे होंगे, हालांकि आंसर मैं नहीं बताऊंगा, आंसर तो आपको ही कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। तो शंघाई सहयोग संगठन SCO के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जैसा कि पहला कथन है, यह एक अस्थायी अंतर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, हमने चर्चा किया है। राष्ट्राध्यक्षों की परिषद शंघाई सहयोग संगठन में निर्णय लेने वाली सर्वोच्च संस्था है। वर्ष 2001 में भारत इस संगठन का पूर्णकालीन सदस्य बना। ये तीन स्टेटमेंट हैं, आपको देखना है कि इस तीन में से कौन सही है कौन गलत है। उसके आधार पर सत्य कथन कौन है उसके हिसाब से विकल्प चुनना है। चार विकल्प दिए गए हैं, जो भी आपको सही लगे कि यह विकल्प सही है उसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में बेहिचक लिख दीजिए। यदि इसके अलावा भी किसी टॉपिक पर आप चाहते हैं कि वीडियो आपको मिले ताकि आपको जो समझ है वो और विकसित हो सके, तो बेहिचक आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, आपका स्वागत है। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। इस विषय पर आपके क्या विचार है वह भी आप जरूर कमेंट बॉक्स में लिखें। जल्द ही मिलेंगे किसी दूसरे टॉपिक के साथ। अपना ख्याल रखिए। Thank you.